हेलो स्टूडेंट, जैसा कि हम लोग पढ़ रहे हैं चीनी भूगोलवेताओं का योगदान। जैसा कि हम लोग पहले पढ़ चुके थे, चीनी भूगोल के जनक फेई हिसु थे, जिन्हें दो सौ सड़सठ ईस्वी में चीनी सम्राट द्वारा लोक निर्माण मंत्री नियुक्त किया गया था। आगे देखते हैं, निधम और वांगलिंग का सुझाव था कि चीनी भूगोल के पांच प्रकार थे। तो आइए देखते हैं वो उन पांचों प्रकारों का। पहला प्रकार था एंथ्रोपोलॉजिकल Geography, जिसे चिंग कु यो के नाम से जाना जाता था, जो छठी शताब्दी के मध्य में था। दूसरा था चीन के दक्षिण में स्थित देशों के लोक रीति रिवाजों का वर्णन और दूसरी सदी के डेटिंग से अपरिचित क्षेत्रों का वर्णन। तीसरा था हाइड्रोग्राफी किताबें और तटीय विवरण, जिसमें वाटरवेज क्लासिक अध्ययन को ध्यान में रखा गया था। चौथा था स्थानीय कलाकृतियाँ, जैसे हुआ यांग कुओ चीन, जो अधिकांशतः चौथी शताब्दी ईस्वी के बाद लिखे गए थे। पांचवा था भौगोलिक विश्वकोश, जो स्ट्रेबो के समान शैली में लिखा गया था। यह चीन राजवंश के समय में संकलित किया गया था, तीसरी से चौथी शताब्दी के आसपास। आगे और कुछ पॉइंट्स देखते हैं। मुख्यतः चीनी चीनी भूगोल में खगोल विज्ञान और कार्टोग्राफी पे काफ़ी ध्यान दिया गया था। अगला पॉइंट है पारंपरिक परंपरागत रूप से चीन में एक प्राचीन मान्यता थी कि आकाश गोल और पृथ्वी वर्ग थे, लेकिन दूसरी शताब्दी तक ब्रह्मांड और खगोल विज्ञान के तीन मुख्य स्कूल सामने आए। पहला स्कूल था काइथियन स्कूल, जिसने आकाश को आकाश को पृथ्वी को कवर करने वाले गोलार्ध के रूप में परिकलित किया गया, जो कि एक उल्टे पीठ कटोरे की तरह था। दूसरा स्कूल था हुन थियन स्कूल, जो कि दुनिया भर में घूमते हुए स्वर्गीय अर्थात आकाशीय क्षेत्रों के यूनानी दृश्य के साथ मेल खाता था। और तीसरा था हसन आन हसन या शिक्षण, जिसमें एक अनंत स्थान की परिकल्पना की गई थी, जिसमें आकाशीय पिंड स्वतंत्र रूप से तैर रहे थे। आगे देखते हैं, चीनी खगोल विज्ञान और कार्टोग्राफी के सबसे महत्वपूर्ण योगदानकर्ताओं में चांग हेंग, जिनका काल था seventy eight to one thirty nine, और दूसरा फे हिसु, जिनका काल था टू ट्वेंटी फोर से टू सेवेंटी वन ईस्वी। ये दोनों विद्वान पहली बार एक आयताकार को कोऑर्डिनेट सिस्टम पर आधारित कार्टोग्राफी का वैज्ञानिक तरीका विकसित किया था। आगे देखते हैं, तेरह सौ ग्यारह से तेरह सौ बीस के बीच तैयार किया गया मानचित्र कार्टोग्राफी कोश के रूप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। इनके अनुसार जो कि चू सु पेन के द्वारा लिखा गया था, अतः तैयार किया गया था। इनका काल था चू सु पेन का बारह सौ तिहत्तर से तेरह सौ सैंतीस के आसपास। इनके इनके अनुसार अफ्रीका एक दक्षिण की ओर इंगित करने वाला त्रिभुज था, जबकि मध्य समकालीन मध्य जबकि समकालीन यूरोपीय और अरबी मानचित्रों पर हमेशा पूर्व की ओर इशारा करते हुए दर्शाया गया था। तो आइए देखते हैं कुछ चीनी भूगोलवेताओं जिन्होंने चीन के विकास में, चीनी भूगोल के विकास में काफ़ी योगदान दिए हैं। उनमें से जो दो महत्वपूर्ण है उनको फिर से देखते हैं। पहला चांग हेंग। चांग हेंग एक महान पॉलीमेथस वैज्ञानिक और राजनेता था जो हान राजवंश के समय प्रसिद्ध था। यह एक खगोल शास्त्री, गणितज्ञ, भूकंप विशिष्ट, हाइड्रोलिक इंजीनियर, आविष्कारक, भूगोलवेत्ता, मानचित्रकार और एक कलाकार भी था। भूगोल में इनका योगदान खास करके जो था उन्हें ध्यान से देखिएगा। भूगोल में इनका योगदान सिस्मोमीटर, ब्रह्मांड मॉडल, चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण सिद्धांत के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। इन सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण सिद्धांत जो कि इनके द्वारा दिया गया था वो काफ़ी प्रसिद्ध है। इन्होंने खगोलीय अवलोकन के लिए दुनिया की पहली पानी से चलने वाली आर्मिलरी क्षेत्र का भी आविष्कार किया था। चीनी कार्टोग्राफी में ग्रिड संदर्भ प्रणाली स्थापित करने का भी जो श्रेय दिया जाता है वो चांग हेंग को ही दिया जाता है। आगे आगे है फे हिसु, जिनका काल था टू ट्वेंटी फोर से टू सेवेंटी वन। फे हिसु भूगोल के, चीनी भूगोल के संस्थापक या फादर ऑफ चाइनीज Geography माना जाता है। इनका कुछ योगदान था जो भूगोल में, वो देखते हैं। यह एक चीनी राजनीतिज्ञ, भूगोलवेत्ता, लेखक और राज्य के मानचित्रकार था। इन्हें दो सौ सड़सठ ईस्वी में जिन सरकार में कार्य मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। इन्हें कार्टोग्राफी सर्वेक्षण और गणितीय भूगोल में इन्होंने कार्टोग्राफी, सर्वेक्षण और गणितीय भूगोल में महत्वपूर्ण योगदान दिया था। तो ये थोड़ा सा मेरा छोटा सा प्रयास दोस्तों, कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने कीजिएगा।